नमस्कार, मैं विक्रम सिंह। आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। तो हमने कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शन के बारे में बात किया था। इंपॉर्टेंट रिएक्शन में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये चार रिएक्शन होते हैं इस चैप्टर का, इस अल्कोहल पोर्शन का, लुकास, ऑक्सीडेशन, विहाइड्रोजनीकरण और विक्टर मेयर। डिहाइड्रोजनेशन क्या है उसके बारे में बात करते हैं, क्योंकि हमने दो रिएक्शन अपन कर लिए थे, अब दो रिएक्शन बचा हुआ है। तो चलिए सब तैयार हैं। अब है विहाइड्रोजनेशन, डिहाइड्रोजनेशन। डिहाइड्रोजनेशन का क्या मतलब होता है उसके बारे में बात करते हैं। डिहाइड्रोजनेशन, हाइड्रोजन का निकलना, प्राइमरी, सेकेंडरी या टर्शियरी अल्कोहल। आपको तीन टाइप का अल्कोहल दिया गया है, पर यह नहीं पता कि कौन सा प्राइमरी है, कौन सा सेकेंडरी है और कौन सा टर्शियरी है। तो उनको पहचानने के लिए आपको यह करना होगा। चलिए देखिए क्या करेंगे। अल्कोहल के वाष्प को, यानी अल्कोहल का वेपर को 300 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर गर्म कॉपर पर पास करते हैं, कॉपर के ऊपर प्रवाहित करते हैं, तो वहाँ पर हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाती है। हाइड्रोजन गैस का अलग होना ही डिहाइड्रोजनेशन है। ठीक है, हाइड्रोजन गैस का रिलीज होना, हाइड्रोजन गैस का निकलना डिहाइड्रोजनेशन है। तो कैसे निकलेगा वो जरा देखते हैं। चलिए अब मैं तीनों के बारे में यहाँ पर रिएक्शन करते हुए बताता हूँ ताकि वो आपके लिए आसान लगे। देखो क्या होता है, मेरे पास मान लेते हैं ये C H three C H two O H, ये किस टाइप का अल्कोहल है? ये प्राइमरी अल्कोहल है। अब इसको किसमें पास कर रहे हो? 300 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर गर्म है कॉपर मेटल। होगा क्या, हाइड्रोजन निकल जाता है, एक हाइड्रोजन यहां से, एक हाइड्रोजन यहां से, तो निकल गया हाइड्रोजन H2। क्या निकल गया? H2 निकल गया। बच क्या गया देखो तो, सी एच थ्री सी, एक H बचा है, एक O बचा है, तो हो गया C H three C H O, यानी कि एल्डिहाइड बनता है। दूसरी तरफ बात करते हैं, ये प्राइमरी अल्कोहल है, सेकेंडरी अल्कोहल में क्या बनेगा वो जरा देखें।
300 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है, कॉपर मेटल है, उस पर इनके वेपर को डालते हैं तो क्या होगा? यहां पर, सॉरी सेकेंडरी अल्कोहल ना, मैंने सेकेंडरी अल्कोहल बना देता हूं, ये लीजिए, ये सेकेंडरी अल्कोहल है। इसमें एक हाइड्रोजन यहां से, एक हाइड्रोजन यहां से निकल जाएगा, H2 निकल गया, क्या बचा? CH3, CO और ये CH3। क्या बना? कीटोन बना। फिर बात देखें third, CH3, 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 C O H। यहां पर क्या होगा? 300 डिग्री सेल्सियस पर आपने गर्म किया, कॉपर पर डाला, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, ये टर्शरी अल्कोहल है। फिर क्या होगा? ये यहां पर हाइड्रोजन ना निकल करके इस जगह पे पानी निकलता है, OH और एक H, पानी निकल गया, वाटर मॉलिक्यूल निकल गया, बच क्या गया? CH3 बचा है, C बचा है, CH3 बचा है। ध्यान देंगे ना, CH3 बचा है, CH3 बचा हुआ है, इस जगह से C, देख रहे हैं। और निकला क्या है, यहां पर ध्यान दीजिएगा, इस जगह पर एक OH और यहां से H, यानी कि CH2 बचा हुआ है। तो इन दोनों के बीच में कार्बन की तीन वैलेंसी पूरा है, इसमें दो हाइड्रोजन लगा हुआ इसलिए इसकी भी तीन पूरा हुआ है, एक बचा हुआ है, यानी कि डबल बॉन्ड। इस तरह से यह बन जाता है एल्कीन। ये होता है। तो प्राइमरी अल्कोहल से हमें एल्डिहाइड मिलता है, सेकेंडरी अल्कोहल से हमें कीटोन मिलता है, टर्शरी अल्कोहल से हमें निर्जलीकरण से एल्कीन बनता है। तो हम प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी अल्कोहल को पहचान सकते हैं इस तरह से, ठीक है। तो ये होगा प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी अल्कोहल जानने का तरीका, ठीक है। हो गया। अब मैं बताऊंगा इसके बाद Victor Meyer reaction. Primary alcohol aldehyde बनाएगा, सेकेंडरी अल्कोहल अगर एल्डिहाइड बनता है तो वो प्राइमरी अल्कोहल है, यदि सेकेंडरी, सॉरी कीटोन बनता है तो वो सेकेंडरी अल्कोहल है, और यदि लास्ट में एल्कीन मिलता है हमें तो सीधा सा मतलब है कि वो टर्शरी अल्कोहल है। इस तरह से इनको हम पहचान सकेंगे, ठीक। चलो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी अल्कोहल को पहचानने का एक और तरीका है Victor Meyer. Victor Meyer test. इसमें याद रखना, विक्टर मेयर टेस्ट में कैसे करेंगे जरा समझें। विक्टर मेयर टेस्ट में कुछ बातों को ध्यान रखना। H I, A G N O two, H N O two और क्षार यानी बेस। जो भी कोई अल्कोहल दिया होगा, अल्कोहल, इसमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ध्यान रखिएगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अल्कोहल, ठीक, अल्कोहल में आप मिलाओगे पहले एच आई, फिर मिलाओगे आप ए जी एन ओ टू, ये सिल्वर नाइट्राइट है, सिल्वर नाइट्रेट नहीं है, ध्यान रखिएगा, ए जी एन ओ थ्री नहीं है, ए जी एन ओ टू है। फिर इसमें मिलाओगे एच एन ओ टू, ये है नाइट्रस एसिड। फिर इसके बाद कोई बेस मिला दोगे, कोई क्षार मिला दोगे, बेस या क्षार, हम क्षार भी बोल सकते हैं। तो ये तीन में से कोई भी एक चीज दिखाई देगी। यदि लाल दिखाई दे, रेड कलर दिखाई दे, तो वो प्राइमरी अल्कोहल है। यदि ब्लू दिखाई दे, नीला दिखाई दे, तो वो सेकेंडरी अल्कोहल है। यदि ये कोई कलर ना दिखाई दे, कलरलेस हो, तो ये टर्शरी अल्कोहल है। ये एक छोटी सी बात आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ये इस ऑर्डर को ध्यान रखना पड़ेगा। रिएक्शन बहुत आसानी से समझा दूँगा मैं आपको, ठीक है। ये कुछ छोटी-छोटी बातें ध्यान रखिएगा। अब समझने वाली बात यहां पर है कि आप इसके स्ट्रक्चर को जानें, नाइट्रस अम्ल के। दो बातें, पहली बातें कि नाइट्रस एसिड होता नहीं है लैब में, उसे बनाया जाता है तुरंत। तो zero degree Celsius, zero to five degree Celsius temperature पर N A N O two पर एच सी एल मिला करके इनको बनाया जाता है।
दूसरी बात, टेम्परेचर पे ध्यान दीजिएगा, इससे ज़्यादा टेम्परेचर होगा तो वो नहीं बनेगा, ये नाइट्रिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। दूसरी बात, एच एन ओ टू का स्ट्रक्चर होगा H O N double bond O, ये स्ट्रक्चरल फॉर्मूला होगा। इसमें ये दोनों के ओ एच और ओ का रिएक्शन करने का तरीका अलग होता है। वो क्या, जरा देखें, ओ एच और ओ दो, जिसमें ओ की रिएक्टिविटी ज्यादा होती, नंबर वन दे रहा हूं, ये ज्यादा रिएक्टिव है। कौन ज्यादा रिएक्टिव है? ओ ज्यादा रिएक्टिव है। उसके बाद आपका ओ एच रिएक्टिव होगा, मतलब ओ को सफिशिएंट हाइड्रोजन मिल रहा है तो वो ओ रिएक्शन कर लेगा, पानी बना लेगा। लेकिन अगर कम हाइड्रोजन मिल रहा है तो ओ एच करेगा। अब कितने पे काम करते हैं? ओ एच दो दो अल्फा हाइड्रोजन मिलने पर ओ एच इनसे रिएक्शन कर जाएगा और पानी बन जाएगा। लेकिन अगर हमारे पास ओनली वन अल्फा हाइड्रोजन है, कितना? ओनली वन अल्फा हाइड्रोजन है, तो काम करने वाला है वो है ओ एच। देख लें, इस तरह से काम करेगा। ठीक है, अब चलिए इतनी बातों को कर लें, इतनी बातों को समझ लें। याद रखना, एच आई से, एच एन ओ टू से, एच एन ओ टू से, और हमारा रिएक्शन होगा किसके साथ? किसी बेस के साथ। बेस में क्या ले सकते हो? कोई भी बेस ले सकते हो, एन ए ओ एच ले सकते हो, के ओ एच ले सकते हो, या कोई दूसरा बेस भी ले सकते हो। चले, इतनी बातें आपको याद रखना है। अब रिएक्शन करा रहा हूं, चलो देखें। आप अपनी कॉपी ओपन करें, जैसे जैसे मैं करूंगा वो करते जाइएगा, थोड़ी सी समझदारी से काम करेंगे, बड़ी आसानी से याद हो जाता है, लंबा चौड़ा नहीं करेगा। चलो, फर्स्ट हम प्राइमरी अल्कोहल को देख लेते हैं। प्राइमरी अल्कोहल पर क्या रिएक्शन होगा कि वो रेड कलर देगा। प्राइमरी अल्कोहल में मैं ले लेता हूं C H three C H two O H. First time किससे रिएक्शन बोला था मैंने? एच आई से। एच आई की जगह पे आप लिख सकते हो P four plus I two, क्योंकि फाइनली वो एच आई ही बनाता है।
हाँ, ये इसका ये H और इसका ये OH, अल्कोहल HI से रिएक्शन करके वाटर मॉलिक्यूल देगा, निकल गया पानी HOH, और ये जो I है उसमें जुड़ जाएगा, तो बन गया है C H three C H two I. एक को समझेंगे बेटा, प्राइमरी समझ में आ गया तो सेकेंडरी आपको समझ में आ जाएगा। इसके बाद किससे रिएक्शन करने के लिए बोला था मैंने? मैंने बोला था A G N O two से। बताओ यहां पर क्या नजर आ रहा है आपको? यहां पर आयोडीन है, यहां पर ए जी है, A G positive, iodine negative, वो दोनों मिलकर के निकल गया। क्या निकल गया? ये यहां से, ये यहां से निकल गया, निकल गया तो माइनस ए जी आई, ठीक है, ये निकल गया। फिर क्या बच गया? इधर से एन ओ टू बचा है, इधर से इतना बचा हुआ है, तो क्या बन गया? C H three C H two और ये एन ओ टू। इस तरह से ये कंपाउंड बन गया, एल्किल नाइट्राइट, एल्किल नाइट्राइट बन गया। अच्छा, अब यहां पर समझने वाली बात है कि ये इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो ये एल्किल नाइट्राइट नहीं, नाइट्रो एल्केन के फॉर्म में ये कंपाउंड यहां पर बनता है, क्योंकि इसके स्ट्रक्चर के बेस पर आप जानो कि भाई A G O N double bond O होता है। मैंने कुछ दिन एल्किल हैलाइड के साथ रिएक्शन बताया था आपको, लेकिन जब ये इनके साथ रिएक्शन करेगा आर आई के साथ, तो ए जी और ये निकल जाएगा, लेकिन आप यहाँ पर N O N double bond O नहीं मिलता है, उसकी जगह पे मिलता है, ये चेंज कर जाता है और बनता है आर एन ओ टू। ये बातें आपके साथ हुई है, है ना, एल्किल हैलाइड में आपने देखा है। तो यहां पर इस चीज की तरफ आपको कोई प्रेशर नहीं होना चाहिए कि क्या बना है, ठीक है। ये नाइट्रो है, नाइट्रो एल्केन बनता है। अब जो रिएक्शन होगा किसके साथ होना है? एच एन ओ टू से। एच एन ओ टू का मैंने स्ट्रक्चर बताया था थोड़ी देर पहले, वो क्या था? H O N double bond O. यहां पर ध्यान दो कि इस जगह पर जो हाइड्रोजन है, अल्फा हाइड्रोजन, दो अल्फा हाइड्रोजन है। कार्बन पर जो पहला कार्बन है ये वाला, ये सेकंड कार्बन कहलाएगा। पहला क्यों कहलाएगा? क्योंकि फंक्शनल ग्रुप की तरफ से जुड़ा हुआ कार्बन ही पहला होता है, उसी को अल्फा कार्बन कहते हैं। तो अल्फा कार्बन पर दो अल्फा हाइड्रोजन है, इन दोनों से ये रिएक्शन करके निकल जाएगा। ये निकल गया, क्या बन गया? वाटर मॉलिक्यूल निकल गया। बच क्या गया? बच क्या गया? देखो इधर से बचा हुआ है सी एच थ्री सी और एन ओ टू, ये वाली जगह बच गई है दो वैलेंसी के साथ।
अब इधर से दो वैलेंसी के साथ नाइट्रोजन बचा हुआ है और एक OH इस तरह से। इसको बोला जाता है नाइट्रोलिक एसिड। तो इस तरह से नाइट्रोलिक एसिड मिलता है आपको। अब इसकी रिएक्शन करा रहे हैं हम लोग, अब करा रहे हैं NaOH के साथ या कोई बेस के साथ। यहां पर आप सीधा चाहो तो आप कलर लिख सकते हो, रेड कलर का कंपाउंड मिलता है, या फिर इसके रिएक्शन भी लिख सकते हो। ये बेस है OH और ये एसिड है। एसिड में क्या होता है, कोई नॉन मेटल के साथ अगर OH जुड़ा है तो वो एसिड होता है। नाइट्रोजन नॉन मेटल है और इसके साथ OH जुड़ा हुआ है, एसिड है, सीधी सी बात है। तो यहां पर इसका OH और इसका H, acid H देता है और बेस OH देता है, निकल गया पानी। चाहो तो इसका स्ट्रक्चर लिख सकते हो। तो ये जो बना हुआ है हमने यहां पर लिखा C H three C C H three और सी है ये, ठीक है, सी एच थ्री सी और यहां पर है एन ओ टू और नीचे है एन ऐसे और ओ, यहां तक का स्ट्रक्चर सेम है और ये एन ए इसमें लग जाएगा। ये है सोडियम नाइट्रोलेट, ये रेड कलर का होता है और ये है सोडियम नाइट्रोलेट। अब अपनी कॉपी में एक बार बनाइए, हो सके तो बिना बनाइए, बिना देखे बनाओ और फिर वो पूरा का पूरा याद हो जाएगा। सोडियम नाइट्रोलेट। चलें, बिना देखे बनाइए जल्दी से, नोट हो गया जी, बहुत इजी है। लंबे रिएक्शन देखने को लगता है लेकिन है बहुत आसान। तो इस तरह से प्राइमरी अल्कोहल को आप पहचान सकते हो। अगर रात ला, लास्ट में रिएक्शन के लास्ट में रेड कलर आ जाए। चलें, सेकेंडरी अल्कोहल, इसको कैसे पहचाना जाएगा? मेरे पास सेकेंडरी अल्कोहल है C H three C H three C H O H. सबसे पहले किन से रिएक्शन करने के लिए बोला था मैंने? बोलो एच आई से। चलो ठीक है, बन-, बता दिए बच्चे ने। ये ओ एच और ये एच निकल गया पानी बनके, ये आई ओ एच की जगह लग गया, C H three C H three C और इस जगह पर आई लग गया। अरे ये सेकेंडरी अल्कोहल में हो गया, ठीक है, और ये एच तो ऑलरेडी इसमें है।
C H I, okay. अब क्या होगा, इसका किसके साथ रिएक्शन है बोलो, ए जी एन ओ टू से। अब क्या होगा, ए जी और आई निकल गया, माइनस ए जी आई, बच क्या गया N O two, C H three, C H three, C H, N O two बन गया। ठीक, अब किसके साथ रिएक्शन कराना है, रिएक्शन कराना है H O N double one O, nitrous acid से। क्या होने वाला है, अल्फा हाइड्रोजन एक ही है। जब अल्फा हाइड्रोजन एक होता है तो कहां पर रिएक्शन होता है बोलो, कहां पर रिएक्शन होगा इसमें, ओ पर कि ओ एच पर? मैंने अभी समझाया था थोड़ी देर पहले, जल्दी बोलो। एक अल्फा हाइड्रोजन है, पानी बनाने के लिए क्या चाहिए, ओ एच चाहिए कि एच ओ चाहिए? जी, एक एच हो गया, ओ एच चाहिए, इस तरह से ये पानी बन जाएगा। ये निकल गया पानी एच टू ओ, बाकी इसमें जुड़ जाएगा C H three, C H three, C N O two, और जो है ये, ये देखिए एक वैलेंसी बची है और ये जुड़ गया एन डबल बॉन्ड ओ। ये एसिड नाइट्रोलिक एसिड जैसा है, नाइट्रोलिक एसिड नहीं है, ये एसिड नहीं है, एसिड जैसा है, एसिड नहीं है, एसिड जैसा है। इसमें क्या फर्क पड़ता है? देखिए एसिड हो तो OH होना चाहिए था, लेकिन है नहीं ऐसा, लेकिन वैसा ही स्ट्रक्चर है नाइट्रोलिक एसिड जैसा, इसलिए इसको कहा जाता है स्यूडो नाइट्रॉल, स्यूडो नाइट्रॉल बोलते हैं। फिर इसकी बेस से रिएक्शन करते हैं, NaOH मिला देते हैं, तो फिर ये ब्लू कलर का आता है, कोई रिएक्शन देने की जरूरत नहीं पड़ती है, यानी कि कोई कंपाउंड का फॉर्मूला लेने की जरूरत नहीं पड़ती है। ये होता है ब्लू कलर में कन्वर्ट हो जाता है, नीला रंग आ जाता है। इस तरह सेकेंडरी अल्कोहल की पहचान हो जाती है। चलिए अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट, ये दोनों रिएक्शन को जब आप बारी-बारी से बना के देखोगे बिना कुछ किए तो पूरी बातें एकदम क्लियर समझ में आएगा, नहीं आएगा रिवीजन कर लो। नेक्स्ट, अब थर्ड पे ध्यान देते हैं। सी एच थ्री, ये टर्शरी अल्कोहल है, तीन बार सी एच थ्री एक कार्बन से जुड़ा हुआ है, टर्शरी कार्बन पर ओ एच है, टर्शरी अल्कोहल। रिएक्शन किससे कराओगे बोलो? एच आई से। एच आई से रिएक्शन कराओगे क्या होगा? इसका ओ एच, इसका एच निकल जाएगा पानी बन करके। फिर क्या होगा? C H three, C H three, C H three, C के साथ तीनों सी एच थ्री जुड़ा हुआ है, इसके साथ आई आ गया। अब किसके साथ रिएक्शन कराओगे बोलो? बोलते जाओ बोलते जाओ। हाँ, ए जी एन ओ टू से रिएक्शन कराओगे। ए जी और आई निकल गया, ए जी आई, क्या जुड़ गया? एन ओ टू जुड़ गया, एन ओ टू। अब किसके साथ रिएक्शन कराओगे बोलो? नाइट्रस एसिड के साथ। क्या बनेगा बताओ, क्या बनेगा? सोचो कहां से कौन रिएक्शन करेगा। जैसे अभी तक किए थे वैसे ही कराना है। बोलो जल्दी से, जैसे अभी तक किए थे बिल्कुल वैसे ही रिएक्शन कराना है। एच टू ओ बनेगा, हाइड्रोजन नहीं है इसमें, ओके, इस कार्बन में हाइड्रोजन नहीं है तो ना ओ एच से रिएक्शन होगा ना ओ से रिएक्शन होगा। इस कार्बन पर दो हाइड्रोजन हो तो ये रिएक्शन करता है, एक हाइड्रोजन हो तो ये रिएक्शन करता है। यहां पर हाइड्रोजन ही नहीं है, नो रिएक्शन। और यही कारण है कि इसमें कोई कलर नहीं आता है, रिएक्शन ही आगे नहीं बढ़ती है। तो ये है पूरी तरह से ट्रिकी है साइंस, ट्रिकी है रिएक्शन, करके देखो बहुत अच्छा लगेगा। देखने में जो चीज़ ज़्यादा भारी होता है वो उतना ही आसान होता है, बस उसको करने आना चाहिए हमें, ठीक है। तो चलिए, एक रिएक्शन है बोअल ब्लैंक रिएक्शन। सोडियम धातु और इथेनॉल परिशुद्ध यानी कि एब्सोल्यूट इथेनॉल के द्वारा एस्टर के अपचयन से प्राथमिक एल्कोहल बनता है। यहां पर एस्टर का रिडक्शन होगा, प्राइमरी अल्कोहल बनता है सोडियम धातु के द्वारा। यहां पर ध्यान दो, सोडियम धातु, सोडियम धातु सोडियम मेटल है, Na और इसका किसके द्वारा? Ethanol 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 C two H five O H आपको देगा हाइड्रोजन, जितनी मर्जी। कोई एस्टर का, एस्टर, एस्टर क्या होगा? R C double bond O O R dash, इनके द्वारा। यहां पर दो आर है, अगर ये यहां से ब्रेक हो गया, यहां से टूट गया, तो अब बताओ यहां पर कितने हाइड्रोजन लगेगा कि अल्कोहल बना लेगा? आर सी ये वाला ओ एच बन जाएगा, और इस कार्बन को जितने हाइड्रोजन चाहिए, एक हाइड्रोजन ये ले लिया, यहां पर दो हाइड्रोजन और चाहिए, ये अल्कोहल बन गया। प्लस इधर की बात आता है आर डैश ओ तो है ही इसके साथ, और एक एच इसको लगेगा। टोटल खर्च हुआ है H one two three four, four hydrogen लगेगा। इस तरह से दो टाइप का अल्कोहल हमें मिल गया। यही रिएक्शन है बेओएल ब्लैंक रिएक्शन कहलाती है, जिसमें इथेनॉल सोडियम से रिएक्शन करता है और हाइड्रोजन प्रोड्यूस करता है, वो हाइड्रोजन इनसे रिएक्शन करता है एस्टर के साथ। अगर मेरे पास ये हो तो C H three C H two C O O C H three, ये है क्या चीज? एक एस्टर है, इसको क्या कहेंगे? मिथाइल एक दो तीन प्रोपियोनेट, ठीक है। बोलो जल्दी से क्या होगा, या फिर इसको ऐसा भी बोल सकते हो मिथाइल, तीन कार्बन को बोलेंगे प्रोप, सिंगल बॉन्ड को बोलेंगे N O A T E O eight. ये IUPAC नेम है और ये साधारण नाम है। चलो, इसका हाइड्रोजन कहां से आएगा बताओ? हाइड्रोजन कहां से आएगा? हाइड्रोजन आएगा यहां से, सोडियम और एब्सोल्यूट इथेनॉल C two H five O H से। कितना हाइड्रोजन की जरूरत पड़ती है? चार, पहले से हमने सीख लिया है। यहां से ब्रेक हो जाएगा और ये बना लेगा C H three O H, और ये क्या बना लेगा? इतना हाइड्रोजन यहां पर लगेगा ऑक्सीजन में, और यहां पर सी एच टू हो जाएगा। तो कितना हो गया? C H three C H two C H two O H, इस तरह से दो अल्कोहल बनता है। ये कहलाता है ब्यूऑल्ट ब्लैंक रिएक्शन। कहां से ब्रेक होगा निश्चित है, तभी तो बता रहे हैं यहां से ब्रेक होगा। चलो हो गया ये सोडियम से रिएक्शन। सबको पढ़ के बुलाया था मैंने कि थोड़ा देखो और पढ़ के आना कि क्या करना है क्या नहीं करना है, ये पता चल जाएगा। तो चलिए बताते जाइएगा, सबने पढ़ा होगा अपने अपने तरह से। तो ये जनरल रिएक्शन है, इसको अपने स्तर पे आपको करना होगा, अपने लेवल पे करना होगा, पर फिर भी मैं अपनी तरफ से कुछ एक रिएक्शन बता देता हूँ। चलो हाँ जी, C two H, C two H five O H, इसका रिएक्शन सोडियम से हो रहा है। अगर आप चाहो तो ऐसा नहीं लिख करके आर ओ एच भी लिख सकते हो। इनका रिएक्शन एन ए से हो रहा है। क्या होगा बताओ, बहुत आसान रिएक्शन है। यहां पर अल्कोहल सोडियम क्या करेगा कि हाइड्रोजन को, ये वाला हाइड्रोजन जो फंक्शनल ग्रुप में है उसको वहां से हटा देगा और खुद जुड़ जाएगा। तो क्या है, C two H five O आ गया यहां पर एन ए और हाइड्रोजन को हटा दिया, यह हाइड्रोजन हट गया। अभी देखे थे ब्यूब्लैंक रिडक्शन में, ब्यूब्लैंक रिडक्शन में क्या हुआ, इथेनॉल अल्कोहल से रिएक्शन करता है और हाइड्रोजन हटा देता है और हाइड्रोजन देता है, वो इसी रिएक्शन को बता रहा है। तो इस तरह से रिएक्शन होगा इसमें। फिर यहां पर क्या होने वाला है देखो, फिर वही बातें कि हाइड्रोजन हटाया इसको, अच्छा ये H जो बचा है वो फाइनली H2 के रूप में निकल जाएगा, ठीक है। तो ये कितने बार सबको 2 कर देती है, ऐसा ही है। ये यहां पर क्या होगा, Na hydrogen को हटाया तो क्या बोला, R O Na जुड़ गया, हाइड्रोजन अलग हो गया। मुझे लगता है कि ये सारे रिएक्शन आपके लिए इजी हो गया फिलहाल, ठीक। चलो नेक्स्ट, अब है यहां पर रिएक्शन है अल्कोहल का OH समूह के साथ होने, अल्कोहल के OH से रिलेटेड रिएक्शन, अल्कोहल का OH से रिलेटेड रिएक्शन, OH से रिलेटेड रिएक्शन में क्या होता है, एस्टरीफिकेशन। एस्टरीफिकेशन, एस्टरीकरण, इसका मतलब क्या होता है, एस्टर बनना। अल्कोहल कार्बोक्सिलिक एसिड से मिलकर के एस्टर बनाएगा, लेकिन ये एस्टर बनाने के लिए जरूरी है कॉन्सेंट्रेट H2SO4। यहां पर वो कैटलिस्ट का काम करेगा। तो चलो देखते हैं कैसे होता है। देखिए R C O O H, ये है एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड।
प्लस कोई alcohol R dash O H किन के प्रेजेंस में? कॉन्सेंट्रेट H two S O four के प्रेजेंस में। हल्का गर्म करने की जरूरत पड़ती है। अब यहां से देखो, इसका OH ना और इसका H ऐसा नहीं है, यहां पर एक्चुअली OH के H परमाणु से रिलेटेड बोल रहा है, तो मेरे पास होगा इसका OH होता है जबकि इसका सिर्फ H। ध्यान रखना ये बहुत जरूरी है कि अल्कोहल के H से रिलेटेड रिएक्शन देख रहे हैं हम लोग, अल्कोहल के H से रिलेटेड रिएक्शन देख रहे हैं। तो ये रिएक्शन एग्जांपल में याद रखिएगा, दो काम आता है कि एसिड के OH से रिलेटेड रिएक्शन जबकि अल्कोहल के H से रिलेटेड रिएक्शन है, ये याद रखना। तो ये H और ये OH निकल गया पानी बन के, बच क्या गया R C O, R C double bond O. अब इधर से बचा हुआ O R dash, O R dash, O R dash, इस तरह से बनता है एस्टर। ये एस्टर बन गया, ठीक है। तो ये रिएक्शन बोलते हैं एस्टरीफिकेशन, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ये ध्यान रखिएगा। जब इंपॉर्टेंट लगता है और होता है, एग्जाम में आता है, तो मैं जरूर बताता हूं। ये जनरल रिएक्शन के साथ साथ ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन भी है, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अम्ल व्युत्पन्नों के साथ रिएक्शन, मतलब एसिड डेरिवेटिव्स के साथ रिएक्शन। अल्कोहल का एसिड डेरिवेटिव के साथ रिएक्शन में, एसिड डेरिवेटिव में क्या है, क्या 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 चीज आ सकती है वो देखेंगे। तो मैं कुछ एक ले लेता हूं, R C double bond O C L, R C double bond O, R C double bond O. ये क्या चीज है? ऑयल हैलाइड बोलते हैं इसको, एल्केनोइल हैलाइड भी बोल सकते हो। और तो ये यहां पर क्लोरीन लगाया हो तो क्लोराइड बोल सकते हो। अगर इसकी जगह पे आप चाहो तो आप क्या लिख सकते हो, C H three C O C H three, तो इसको बोलते हैं C H three C L. तो इसको क्या बोल देंगे यहां पर, यहां पर बोल देंगे एसिटिल क्लोराइड। ये, ये जो है इसको कॉमन तौर पे कहा जाता है एल्केनोइल क्लोराइड, और ये एसिड एनहाइड्राइड कहलाएगा।
Acid anhydride. Acetic anhydride में क्या हो सकता है ये आप जान लें। C H three C O C H three, ये एसिटिक एसिड से बना है तो ये हो गया, इसको बोलेंगे एसिटिक एनहाइड्राइड। चलिए ठीक है, ठीक। तो यहां पर मैं आपको क्या बता रहा था, पहला बता देता हूं आपको, R C O C L. Reaction किन के साथ लिखना है, अल्कोहल के साथ। मैं इसको आर डैश ओ एच मान लेता हूं। तब रिएक्शन क्या होगा, बस इसका एच इसके सी एल के साथ निकल गया, क्या बन गया, एच सी एल। इस तरह से रिएक्शन हो गया। अब क्या होगा, नहीं नहीं किप नहीं करना था मुझे, क्योंकि मेरे पास मुझे बचा के नहीं रखना था उसको, इसलिए मैंने किप नहीं किया ना, ध्यान रखना, अक्षत डिस्कार्ड किया। तो यहां पर ये जो ओ आर है या ओ आर डैश है इसमें जुड़ जाएगा, तो क्या है आर सी ओ और इस तरफ के लिए ओ आर डैश, ठीक है, ये होगा। तो क्या बनाइए, यहां पर ये बन गया एस्टर। इसी तरह से एक एसिड डेरिवेटिव है मेरे पास एनहाइड्राइड। इस तरह से बहुत सारे रिएक्शन पे ध्यान देना है, करते रहना है। आर डैश ओ एच क्या होगा, ये कहीं यहां से या यहां से टूट जाएगा एक जगह पे, जहां से वो ब्रेक हुआ वो उस, उसके बाद देखिए मान लेते यहां से ब्रेक हुआ तो क्या बनेगा वो सोचो आप। ये वाला पार्ट जो है ये तो ऐसे आर सी ओ ओ, एक एच की जरूरत है तो एच यहां से ले लेगा, तो क्या बन गया R C O O H, acid बन गया। दूसरी तरफ ध्यान दें R C O O R dash, यानी दोनों तरफ एस्टर, एक जगह पे आपको मिलता है एसिड और एक जगह मिलता है एस्टर। तो ये है एसिड और ये है एस्टर। आप इसमें एग्जांपल लेके देख सकते हैं, जैसे, जैसे मैंने लिख दिया कि C H three C, C H three O C L के साथ रिएक्शन कर लो, C H three C O O C O सॉरी, हाँ ठीक है, सी एच थ्री, इसी को लेकर के C H three C O O C O C H three ऐसे करके इनके रिएक्शन आप करके दिखा सकते हैं कि इनके साथ C two H five O H के साथ। मुझे लगता है कि सारे स्टूडेंट्स को बना पाएंगे यहां तक समझने के बाद। चलिए सही है, ठीक। तो ये सब प्रैक्टिस चाहिए रहता है सब रिएक्शन के लिए, ये रिएक्शन आपको करते रहना है, सिंपल रिएक्शन है। नेक्स्ट करा रहा हूं मैं आपको किटीन के साथ। किटीन, किटीन किसके कहेंगे, ये सबसे बड़ी बात है। किटीन किसको बोलेंगे? चलिए हो गया, कीटोन नहीं किटीन। आर ओ एच है मेरे पास, एक एग्जांपल है ketene, C H two double bond C double bond O, इसको कहा जाएगा किटीन। आपको आगे जाकर के भी बताऊंगा। और ये किटीन है, इसका रिएक्शन कैसे होगा, बहुत आसान सा रिएक्शन कि जो H है वो चला जाएगा इसमें O में, बाकी जो बचा हुआ है वो कहाँ जा-, जाएगा। तो इसके लिए मैं फाइनली मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा, पहले आप सोचो क्या होना चाहिए, बोलो। देखो एक डायरेक्ट बताना है तो डायरेक्ट हो सकता है, इनडायरेक्ट भी बात हो सकती है। तो चलो यहां पर मैं एक बार लिखता हूं क्या बनता है। तो ये बन गया C H two double bond है ही, ये एक और ये ओ एच, ऐसा हो गया, एच यहां पे चला गया और ये जो बचा हुआ पूरा पार्ट है वो चला गया ओ आर। हमेशा याद रखना इस बात को कि जिस कार्बन पर डबल बॉन्ड होता है, मैंने पहले भी बताया था लाइन, जिस कार्बन पर डबल बॉन्ड होता है उस कार्बन पर ओ एच स्टेबल नहीं है। जिस कार्बन पर डबल बॉन्ड होता है उस कार्बन पर ओ एच नहीं हो सकता। अगर आप याद रखना चाहें तो याद रखिए। तब क्या होगा, वो हाइड्रोजन, तब इसमें एक काम होने वाला है। इस तरह के कंपाउंड को कहा जाता है इनॉल फॉर्म, इनॉल रूप में है, जो कि लेस स्टेबल होता है, अनस्टेबल होता है, अस्थायी होता है, वो अस्थायी होता है। तब ये वाला H जो है, जिस कार्बन से डबल बॉन्ड जुड़ा होता है उस कार्बन को ये H चला जाता है और ये हाइड्रो डबल बॉन्ड इसको आ जाता है। तो क्या मिल गया देखो, तो सी एच थ्री हो गया, ये single bond C double bond O हो गया और ये हो गया O और ये हो गया R। तो फाइनली क्या बन चुका है, C H three C O O R यानी कि एस्टर बन चुका है। इस तरह से प्रैक्टिस करते जाएंगे तो बहुत सारी चीज सीखने को आपको मिलेगा। ठीक, हाँ जी, चलें आगे।
आइसोसाइनिक अम्ल के साथ रिएक्शन, आइसोसाइनिक एसिड के साथ रिएक्शन। आइसोसाइनिक एसिड किसको बोलेंगे? आइसोसाइनिक एसिड कहलाता है H C H N C O, H N C O. Structure पे जाएँगे तो H single bond double bond C double bond O, ये है आइसोसाइनिक एसिड। आइसोसाइनिक एसिड का रिएक्शन कैसे होगा वो भी देख लो। आर ओ एच और हमारे पास है एच एन, इस तरह से आप देख सकते हो, double bond C double bond O. कौन कहां जाएगा, कौन कहां जाएगा सोचो। तो यहां पे इस एच का महत्व है, ये एच जो है चला जाएगा ओ पर। अभी भी पहले वाला रिएक्शन में भी यही किए थे, इस रिएक्शन में भी यही करने वाले हो। तो क्या होगा बोलो? इसलिए बोल रहा हूं कि ऐसे चीजों को अगर आप प्रैक्टिस में लोगे तो यही चीज जो है आपके नीट के एग्जाम में, आईआईटी जेई के एग्जाम में यही छोटी-छोटी चीजें हैं, ये इफेक्ट करता है। हमारे ट्वेल्थ पास होने के लिए क्या होता है कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शंस को ही पूछा जाता है। सो क्या होता है कि अच्छे मार्क्स तो आ जाते हैं, टॉपर मार्क्स आ जाते हैं, लेकिन जब एंट्रेंस एग्जाम की बारी आती है ना, तो जिन चीज़ों को हम आसान समझते हैं, जिन चीज़ों के बारे में हमने सोचा नहीं होता है, वो चीज़ें जब आती है ना तो दिमाग से फिर वो वॉश हो जाता है। तो वहीं पे थोड़ी गड़बड़ होता है, होता है, ध्यान रखिएगा। तो चले आगे चलें फिर। अब बताओ ये क्या बनने वाला है? H H N N double bond H N double bond C और ये ओ। कलर चेंज कर दूं ताकि दिखाई दे अलग से। एच चला जाएगा ओ में और ये आपका ओ आर आ जाएगा। अब सोचो क्या होगा, थोड़ा सा सोचने का मौका मिलना चाहिए आपको, इसलिए ये बन गया। फिर वही बात, कार्बन पर देख रहे हो, कार्बन पर क्या, कार्बन पर जिस पर डबल बॉन्ड है उसमें OH है, कार्बन पर जिस पर डबल बॉन्ड है उसमें OH है, तो वो H चला जाएगा अपने पड़ोसी में जो डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, और ये डबल बॉन्ड यहाँ पे आ जाएगा। एक तरह का ये, ये क्या चीज़ है, ये इसको बोलते हैं हम लोग टॉटोमेरिज्म, चला हुआ होता।
इस तरह से। तो ये इसमें चला आया तो ये हो गया आर, फिर हो गया ये एन, एन पर आ गया H, C double bond O और इस जगह पर ओ आर। तो ऐसे बहुत सारे चीज़ें जो है आपको रिएक्शन में मिलेगा और आगे के रिएक्शन करिए क्योंकि काफ़ी टाइम हो चुका है। तो नेक्स्ट क्लास में हम मिलेंगे आगे की चीज़ों को पढ़ने के लिए। बहुत सारी चीज़ें हैं अल्कोहल में, बहुत सारी चीज़ है फिनॉल में समझने के लिए। तो याद रखना जितनी ज़रूरत की चीज़ें हैं वो तो मैं बताऊंगा ही, कुछ चीज़ों को आपको भी करना है तभी आप आगे बढ़ पाएंगे। तो कुछ जनरल रिएक्शन के बारे में बताया था, वो सारे रिएक्शन एक बार करके आप रखिएगा। जैसे ये है एथिलीन ऑक्साइड के साथ, एथिलीन ऑक्साइड क्या होता है, सी एच टू, यहाँ पर डबल बॉन्ड सी एच, यहाँ पर ये एथिलीन ऑक्साइड है, एक दो तीन चार, ये हो गया। इसकी रिएक्शन आर ओ एच के साथ होगा तो क्या बनेगा, चलो कोशिश करो। एथिलीन ऑक्साइड में एक बॉन्ड यहाँ पर ब्रेक, ब्रेक होगा और एच लग जाएगा, सीधा सा कहानी है। तो क्या बनना है वो बताओ। तो यहाँ पर है, सॉरी सॉरी मैंने क्या लिखा, एथिलीन ऑक्साइड ना, एथिलीन ऑक्साइड। तो ये हो गया आपका C H two C H two, एक बॉन्ड टूट जाएगा भाई, कोई भाई कोई सा भी एक बॉन्ड टूट गया, ये बॉन्ड तोड़ दिए, बॉन्ड तोड़ने पर क्या बचा, C H two C H two, यहाँ पर ओ है और यहाँ पर ये जगह है। तो ये एच जो है किस में आएगा, ओ में आएगा, सीधी सी बात है। ये यहाँ पर एच आ गया और बाकी जो बचा हुआ है ओ आर, इस तरह से बन जाता है। ठीक है, तो इस तरह के कंपाउंड बनता है और इस पर कोशिश करेंगे। डाई, फिर इसके बाद डाई एजोमीथेन के साथ, कल ने बताया था किनके किनके साथ रिएक्शन, तो इसमें बुक में आप ढूंढिए, इधर उधर ढूंढिए और करके देखिए एक एक बार। छोटा छोटा रिएक्शन है ये, सारे रिएक्शन रट्टा नहीं मारा जाता, इस रिएक्शन पे प्रैक्टिस की जाती है। जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना आप सीखोगे। तो चलिए आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू।